ateet me dabe paon, इस पाठ को लिखा है ओम थानवी जी द्वारा। ओम थानवी जी ने इस पूरे पाठ में मोहनजोदड़ो, मुअनजोदड़ो, चाहे कोई भी नाम दो, इसकी खुदाई के बारे में विस्तार से बताया है। जो इस खुदाई में मिला, जो वस्तुएं मोहनजोदड़ो की खुदाई में मिली, घर भी मिले जो खंडर हो चुके हैं, ये सब चीजों को आधार बनाकर एक अनुमान लगाया गया है कि 5000 साल पहले यहां लोग कैसे रहते होंगे, उनके पास कौन-कौन से साधन रहे होंगे, उनका रहन-सहन, इन सब के बारे में इस पूरे पाठ में समझाया गया है। लेखक ओम थानवी, ओम थानवी वहां घूम कर आए हैं, यात्रा करके आए हैं, जिनके बारे में वो पूरे पाठ में बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्ते, मेरा नाम आशीष है। ateet me dabe paon, सबसे पहले इस पाठ के नाम का अर्थ जान लेते हैं। अतीत, अतीत का मतलब होता है भूतकाल, भूतकाल यानी पास्ट, और दबे पांव यानी जो दब चुके हैं पांव अतीत में, अतीत में जो पांव दब चुके हैं, अर्थात भूतकाल में, पास्ट में जो किस्से कहानियां दब चुकी हैं, बातें दब चुकी हैं, उनके बारे में इस पूरे पाठ में वर्णन है। इस पाठ का अर्थ हुआ कि भूतकाल के किस्से, भूतकाल की कहानियां, भूतकाल की बातें, इन, ये सभी अर्थ इसका अर्थ को चरितार्थ करती हैं, यानी ateet me dabe paon का अर्थ निकालती हैं। तो ये था पाठ के नाम का अर्थ। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा, ये दोनों ही क्षेत्र पाकिस्तान के हिस्से में हैं। पहले ये हिंदुस्तान का हिस्सा थे, परंतु बंटवारा होने की वजह से ये पाकिस्तान के हिस्से में चले गए हैं। इन दोनों क्षेत्रों में 5000 वर्ष पहले जीवन था, यानी लोग रहा करते थे। और उस समय सिंधु घाटी सभ्यता थी, जिसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा। जिन जिन बच्चों ने पढ़ा है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, वो एक बार जरूर कमेंट में बताइए। जानना चाहता हूं कि कौन-कौन ऐसे बच्चे हैं जो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा ये दोनों क्षेत्रों के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं, एक बार कमेंट कीजिए। हड़प्पा क्षेत्र, हड़प्पा क्षेत्र में रेल लाइन बिछा दी गई थी, रे, रेल लाइन बिछा दी गई है, जिसकी वजह से ज्यादा खुदाई नहीं हो पाई। लेकिन मोहनजोदड़ो की जो खुदाई थी वो बहुत विस्तार से की गई, विस्तार से की गई और बहुत कुछ पता लगा इसके बारे में। आ, उस समय जो मोहनजोदड़ो की आबादी थी लगभग पिचासी हजार सॉरी रुपए कह रहा हूं, पिचासी हजार के आसपास थी। यानी उस समय का जो ये क्षेत्र था महानगर हुआ करता था। जैसे आज दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, इस तरह के जो महानगर हैं उस तरह के मोहनजोदड़ो हुआ करता था। वहां जो घर हुआ करते थे वो छोटे-छोटे टीलों पर बने थे, यानी मोहनजोदड़ो में जो घर बने हैं वो टीलों पर बने हैं। टीलों का मतलब वो छोटी-छोटी जगह बनाकर, यानी थोड़ा ऊंचाई देकर उसके ऊपर घर, घर बनाए गए हैं।
घर ऊंचा बनाने का एक कारण था, ये जानबूझकर किया गया था। टीले कोई प्राकृतिक नहीं थे, नेचुरल नहीं थे, जानबूझकर टीले बनाए गए थे और उनके ऊपर घर बनाया गया था। कारण ये था कि सिंधु नदी बहती थी पास में ही, यानी मोहनजोदड़ो में सिंधु नदी है जो आप जानते ही होंगे। तो सिंधु नदी के पानी के रिसाव न हो, अगर पानी अगर बाहर आ जाता है, ओवरफ्लो हो जाता है, तो मोहनजोदड़ो के घरों को नुकसान न हो, ऐसा इसीलिए किया गया था कि टीलों पर घर बनाए गए थे, यानी थोड़ी ऊंचाई देकर घर बनाए गए थे, ऐसा लेखक ने इस पार्ट में बताया है। दूसरी बात कि दो क्षेत्र थे, एक एक था मिस्र, एक मिस्र और एक है मेसोपोटामिया जो इराक देश के हैं। इन ये दो क्षेत्र ऐसे थे जो दुनिया के सबसे पुराने क्षेत्र माने जाते थे। परंतु जब मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के बारे में पता चला, यानी इसकी खुदाई संभव हुई, तो इन दोनों को सबसे पुराना माने जाने लगा। क्यों? क्योंकि ये पांच हजार साल पहले की कहानियां हैं, यानी पांच हजार साल पहले की सभ्यता है जो सबसे पुरानी माने जाने लगी। यानी हिंदुस्तान का एक ऐसा क्षेत्र जो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सबसे पुराने क्षेत्र माने जाने लगे, बजाय इराक के जो दो क्षेत्र थे, यानी मेसोपोटामिया और मिस्र। जब इनकी खुदाई हुई तो कुछ ऐसी वस्तुएं मिली जो पांच हजार वर्ष पुरानी थी, जिसकी वजह से ये सबसे पुराने क्षेत्र माने जाने लगे। मोहनजोदड़ो में एक बौद्ध स्तूप है, जैसा कि आप देख रहे हैं चित्र में। ये यहाँ का आकर्षण का केंद्र है। आकर्षण का केंद्र मतलब ये बहुत अच्छा जगह है जहां लोग आते थे। ये शहर से थोड़ा दूर है, मोहनजोदड़ो एक शहर है जो जिससे थोड़ा सा दूरी पर है ये बौद्ध स्तूप, और इसी बौद्ध स्तूप से पांच किलोमीटर दूरी पर एक सिंधु नदी बहती है। मोहनजोदड़ो में एक जलकुंड भी है। उस जलकुंड में सामूहिक स्नान होता होगा, ऐसा माना जाता है, सामूहिक स्नान होता होगा। इसकी गहराई, अगर जलकुंड की गहराई की बात करें तो सात फुट है, सात फुट की गहराई है। कुंड का पानी बाहर निकालने के लिए, जब इस कुंड का पानी गंदा हो जाता होगा तो बाहर निकालने के लिए नालियां भी बनी हुई हैं साथ में ही। ये नालियां पक्की ईंटों से बनी हुई हैं, पक्की ईंटों से, और ईंटों से ढकी भी हुई हैं। कितनी अच्छी बात है कि पक्की ईंटों से बनी है और ईंटों से ढकी भी हुई है। लेकिन अगर हम आधुनिक बात, आधुनिक समय की बात करें तो आधुनिक समय में भी ऐसा देखने को नहीं मिलता। इस कुंड में पानी के बंदोबस्त के लिए, कि पानी कहां से आएगा, इसके पानी के बंदोबस्त के लिए एक साथ में कुआं भी है जिससे पानी लिया जाता था। और पूरे मोहनजोदड़ो की बात करें तो 700 के करीब कुएं हैं, 700 यानी 700 के करीब कुएं हैं जो पक्की ईंटों से बने हुए हैं। और ऐसा माना जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता संसार की पहली संस्कृति है जो कुएं खोदकर भूजल तक पहुंची।
नदी, कुएं, कुंड, पानी की निकासी के लिए बेजोड़ व्यवस्था, ये सब ये सब जल संस्कृति ही तो है। मोहनजोदड़ो में उन्नत खेती भी होती थी। गेहूं, जौ, सरसों, चने, खजूर, खरबूजे, इस तरह की बहुत सी फसल वहां के लोग उगाते थे। इन सब के बीज खुदाई के दौरान मिले हैं। अब आपसे एक प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता कितने वर्ष पुरानी है जानते हो तो कमेंट कीजिए। देखना चाहता हूं कि कौन-कौन बच्चे ध्यान से सुन रहे हैं। वास्तुशैली, वास्तुशैली एक्चुअल में है क्या? आ, हमारे घर का जो स्ट्रक्चर है, जो ढांचा है, वो किस तरह का है, इस, इसी को वास्तुशैली कहते हैं। कि जैसे दक्षिण की तरफ हमें ये रखना है, रसोई को इस तरफ रखना है, इस दिशा में रखना है, मंदिर हमारा इस तरह इस दिशा में होना चाहिए, घर का मंदिर इसी तरह से कमरे इस तरफ से होना चाहिए। ये वास्तुशैली होती है जो आर्किटेक्ट या पंडित लोग भी बताते हैं, तो उसी को वास्तुशैली कहते हैं। यहाँ के जो घर हैं, यानी मोहनजोदड़ो के जो घर हैं, उनकी वास्तुशैली लगभग एक जैसी है। यहाँ के कुछ घरों की दीवारें बहुत मोटी भी हैं। मोटी दीवारों को देखकर यह अनुमान लगाया गया है कि इन घरों में दूसरी छत यानी दूसरी मंजिल भी रही होगी। ज्यादातर घरों का आकार लगभग 30 गुना 30 फुट है। कुछ घर दुगने और तिगुने आकार के भी हैं। इन सब की वास्तुशैली लगभग एक जैसी है। लेखक जब थोड़ा और आगे चला तो वहां भी बहुत से घर थे। वहां एक बात गौर करने की यह थी कि कुछ घर, कुछ घरों में जो छोटे-छोटे कमरे थे, मतलब कुछ घर ऐसे थे जो छोटे थे और कुछ घर ऐसे थे जो बहुत बड़े थे, लेकिन कुछ घरों के जो छोटे थे उनमें छोटे-छोटे कमरे बने हुए थे। ये तो समझ में आता है, लेकिन बड़े घरों में भी छोटे कमरे होना ये समझ के बाहर है। बड़े-बड़े जो घर थे उसमें भी छोटे-छोटे कमरे बने हुए थे, ये समझ में नहीं आया। तो बाद में इस बात का अनुमान लगाया गया कि यहाँ की आबादी बहुत ज्यादा रही होगी, इसीलिए ऐसा है, यानी छोटे-छोटे कमरे बना दिए गए। मोहनजोदड़ो की खुदाई के दौरान एक मूर्ति निकली जो एक नर्तकी की थी। नर्तकी मतलब नाचने की क्रिया करते हुए एक लड़की की थी। वैसे मूर्ति तो और भी बहुत निकली है, लेकिन ये सबसे ज्यादा आकर्षण का केंद्र रही है, जो आज भी, आज भी दिल्ली के नेशनल म्यूजियम अर्थात राष्ट्रीय संग्रहालय में है, यानी नेशनल म्यूजियम में है, जाकर आप देख सकते हैं और शायद देख भी रखी हो। कमेंट करके मुझे जरूर बताना। दिल्ली म्यूजियम का नाम है नेशनल म्यूजियम अर्थात राष्ट्रीय संग्रहालय। लेखक जब मोहनजोदड़ो के खंडरों में टहल रहा था तो उसे राजस्थान की याद आ गई। राजस्थान के गांव में डेढ़ सौ साल पहले किसी राजा की बात पर असहमति हो जाने पर गांव का हर आदमी उस गांव को रातों रात छोड़कर चला गया था। घरों में जो सामान था वो बाद में लोग उठाकर ले गए। आज भी वहां के घरों में कोई नहीं रहता, घर खंडर हो गए हैं। तो लेखक जब वहां यानी मोहनजोदड़ो में टहल रहा था, खंडरों को देख रहा था, तो इसीलिए उसे राजस्थान के गांव की याद आ गई। लेखक मोहनजोदड़ो के अजायब घर, अजायब घर यानी संग्रहालय, म्यूजियम, बात एक ही है, संग्रहालय, म्यूजियम या अजायब घर तो लेखक जब वहां गया तो वहां एक म्यूजियम था मोहनजोदड़ो में, वहां पर भी वो गया जिसमें मोहनजोदड़ो की खुदाई में निकली हुई वस्तुएं प्रदर्शित हैं, यानी दर्शाई हुई हैं। मोहनजोदड़ो की खुदाई में निकली हुई चीजें पचास हजार से भी ज्यादा हैं, पचास हजार से भी ज्यादा थी। लेकिन ज्यादातर सामान जो ज्यादातर सामान है जो निकला है, पचास हजार जो मैं बता रहा हूं, उसमें ज्यादातर सामान दिल्ली, लाहौर, कराची और लंदन, इनमें इनके जो म्यूजियम हैं वहां पर प्रदर्शित हैं। यहां मोहनजोदड़ो के अजायब घर में बहुत कम वस्तुएं ही प्रदर्शित हैं। मोहनजोदड़ो की खुदाई में एक बात गौर करने वाली है, यहाँ की खुदाई में बहुत सी चीजें मिली हैं, यहाँ तक कि औजार तक भी मिले हैं, परंतु कोई हथियार नहीं मिला। हथियार न मिलने का क्या रीजन हो सकता है? क्या यहाँ कोई राजा नहीं था? जबकि यहाँ की संस्कृति के अनुमान से तो यह लगता है कि यहाँ लोग नियमों को तो मानते थे, यानी नियम का पालन करते थे। जैसे घरों का एक तरह की वास्तुशैली से बनवाना, ये भी एक नियम ही था। और न जाने कितनी चीजें ऐसी हैं जो इससे पता चलता है कि यहाँ के लोग नियम को मानते थे। तो इन बातों से, मतलब बाद में एक बात, इस इन बातों से एक अनुमान लगाया गया है कि यहाँ अनुशासन तो जरूर था, परंतु ताकत के बल पर नहीं, बल्कि यहाँ के लोग अपनी समझ से अनुशासित थे। और दूसरी चीज, यहाँ जो भी वस्तुएं मिली हैं उन सभी का आकार छोटा ही है, बड़ी-बड़ी आलीशान चीजें यहाँ नहीं मिली। इस बात से यह अनुमान लगता है कि यहाँ भव्यता अर्थात दिखावा या आडंबर नहीं था, यानी आडंबरहीन लोग थे यहाँ के। अभी थोड़ी ही देर पहले मैंने दिल्ली के म्यूजियम का नाम बताया था, देखते हैं कौन-कौन याद रख पाया, कमेंट करके बताइए। अंत में लेखक कहता है कि मोहनजोदड़ो की खुदाई अब बंद कर दी गई है। क्यों? क्योंकि सिंधु नदी के पानी का रिसाव और कीचड़ उत्पन्न होने की वजह से खुदाई को रोकना पड़ा। और जो यहाँ मौजूद खंडर हैं, जिनको खोज लिया गया है, जिनको ढूंढ लिया गया है, इनको बचाना ही अब सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि ये हमारी पांच हजार साल पहले की संस्कृति है जो दिखाती है कि उस समय का जीवन कैसा था। वैसे तो मैंने आपको पूरा पाठ शॉर्ट में समझा दिया है, अब आप पाठ को पढ़ोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन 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 आप इस पाठ की हर एक लाइन को आप मुझसे समझना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, बहुत ज्यादा कमेंट आएंगे तो इस पर वीडियो बना दी जाएगी। आपकी क्लास से रिलेटेड और भी वीडियोस आपको चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट कर दीजिए, ताकि बहुत जल्द आपको वीडियो मिल जाए। और इसके साथ साथ जो वीडियो बन चुकी हैं, आपकी क्लास से रिलेटेड जो वीडियो बन चुकी हैं, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। शुक्रिया, धन्यवाद।